Hello everyone, welcome to our channel AV Ayurveda. आज हम वर्त्मगत रोगों की बात करेंगे। ये 21 है और इन्हें याद करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, पर मैं आज आपको बहुत ही इजी trick से इनको याद करने का तरीका बताऊंगी। सारे वर्त्मगत रोग मैं दोषों के अनुसार याद करने का तरीका बताऊंगी, क्योंकि दोषों के अनुसार याद रहेगा तो ये बहुत ही इजी रहेगा कि हमें उसके दोष भी याद हैं और नाम भी याद हो गए हैं 21 के 21 पूरे। तो सबसे पहले बात करते हैं सुश्रुत ने कितने बताए हैं, 21 वर्त्मगत रोग बताए हैं। वैसे तो बाकी आचार्य ने भी बताए हैं, जैसे योग रत्नाकर हैं जी हैं, बांगभट्ट जी हैं, उन्होंने सबने बताए हैं, पर हम मेनली सुश्रुत जी के ही याद करेंगे। तो वर्त्मगत रोग जो है 21 है। सबसे पहले हम वातज वर्त्मगत रोग की बात करते हैं। तो वातज वर्त्मगत रोग जो दो हैं वो दोनों ही असाध्य हैं, एक वात हत है और निमेष है। देखो वातज है तो वात हत से हम याद कर लेंगे कि वो वातज है, और निमेष तो वात की वजह से हत हो गया तो क्या हो गया, निमेष हो गया। निमेष क्या हो गया, क्यों हो गया, क्योंकि वात की वजह से हत हो गया, मतलब वहाँ पे चोट वगैरह लग गई जिसकी वजह से निमेष हो गया। ये दोनों ही असाध्य हैं, इनको याद करने में कोई इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। उसके बाद हम याद करेंगे रक्तज वाले। तो रक्तज में क्या है, तो हमारा क्लिष्ट, अंजनामिका और वर्ताश। तो इसको कैसे याद करने की trick मैंने बनाई है, क्लिष्ट अंजनामिका के वर्ताश से रक्त निकला। तो जो अंजनामिका नाम की लड़की थी वो बड़ी क्लिष्ट थी, तो क्लिष्ट होने की वजह से उसके जो था वर्त में अर्श हो गया था, वर्त में अर्श हो गया था और उस अर्श से क्या निकल रहा था, ब्लीड हो रहा था, मतलब ब्लड निकल रहा था। जहाँ पे भी अर्श होता है उसमें से ब्लीडिंग तो होती है, तो यहाँ पे उसकी वर्त के अर्श से ब्लीडिंग हो रही है। तो क्लिष्ट अंजनामिका के वर्त से, वर्तम अर्श से रक्त निकल रहा था। तो इससे हमें रक्त दोष का भी याद रहेगा, और रक्त दोष में तीन नाम है, क्लिष्ट, अंजनामिका और वर्तमार्श, ये भी याद रहेगा। अब रही बात कफज की, कफज में भी तीन रोग आते हैं, तो पोथी की लगड़ और क्लिन्न। तो इसको कैसे याद करेंगे, पोथी कफ से लगड़ कर क्लिन्न हुई। अब लगड़ मतलब रगड़, रगड़ होता है ना, उसको हमने लगड़ कर दिया क्योंकि हमें यहाँ पे लगड़ याद करना है। तो कफज में क्या होता है कि कफ, कफ दोष भी आ गया आपका, पोथी, पोथी से पोथकी हो जाएगा, लगड़ से लगड़ हो जाएगा, क्लिन मतलब क्लिन हो गई। तो मतलब पोथी जो होती है, जो हमारी पहले ज़माने में कही जाती है ना, पोथी पढ़ते हैं, तो पोथी जो थी वो कफ जो होता है वो हमारा गीला तो होता ही है, तो उससे रगड़ कर क्या हो गई, क्लीन हो गई, मतलब गीली हो गई। उसके बाद आते हैं त्रिदोषज वर्तम रोग पे। त्रिदोषज वर्तम रोग हमारे तेरह हैं, ठीक है। तो इनको याद करने की बहुत ही इजी trick है, कैसे याद कर सकते हैं त्रिदोषज, तो इसकी trick मैंने बनाई है करदम अर्बुद की शर्करा बांध कर, मतलब करदम नाम का लड़का था, उसने अर्बुद की शर्करा बांध ली। ये दोनों नाम हैं, ठीक है, एक तरीके से नाम इमेजिन कर लीजिए कि करदम किसी का नाम है और उसने क्या करा, अर, अर्बुद की शर्करा बांध ली। अब वर्तम मैंने इसको ब्रैकेट में इसलिए लिखा है क्योंकि इनके चारों के नामों के आगे वर्तम लगेगा, इसीलिए करदम के आगे भी वर्तम लगेगा, अर्बुद के आगे भी लगेगा, शर्करा के आगे भी लगेगा और बंध के आगे भी लगेगा। तो बंद को मैंने बांध कर कर दिया है। फिर इसके पूरी trick पढ़ लेते हैं। करदम अर्बुद की शर्करा बांध कर उत्संगनी के साथ बीस रुपये मतलब बीस रुपये लेकर कुंभ में अर्श और शुष्क अर्श को आकलन कर, मतलब जो किसी को अर्श और शुष्क अर्श हो गई होगी उसको आकलन कर बहल श्याव, मतलब जो श्याव नाम का लड़का था वो मोटा था, बहल था, बहल के घर एक पक्ष में रुका, मतलब पूरे एक पक्ष तक वहाँ पे रुका है। तो वहाँ कौन रुका है तुम्हारा? करदम रुका है उत्संगनी के साथ, ठीक है। तो अब हम इसकी trick को डिकोड करेंगे। तो सबसे पहले करदम, करदम से हमारा वर्तम करदम हो जाएगा, ठीक है। फिर अर्बुद, फिर वर्तम अर्बुद हो जाएगा। शर्करा, शर्करा से वर्तम शर्करा हो जाएगा। बांध से मतलब वर्तम बंद हो जाएगा। फिर उत्संगनी से उत्संगनी हो गया। बीस रुपये हैं तो बीस, बीस वर्तम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आया हमारा कुंभ, कुंभ से कुंभिक पीड़िका हो जाएगा, जो हमने यहाँ पे यहाँ पे पढ़ा है ना कुंभ में, तो वो ये कुंभिक पीड़िका हो जाएगा। अब कुंभ में उसने क्या करा, अर्श और शुष्क अर्श को अक्लिन करा था, तो यहाँ पे अर्श से अर्शोवर्तम हो जाएगा, शुष्क अर्श से शुष्क आरसी रहेगा और अक्लिन से अक्लिन वर्तम रहेगा। अब अक्लिन करके उसने क्या करा था, बहल श्याम, मतलब जो मोटा श्याव था, बहल मीन्स मोटा श्याव तो था, उसके घर पे एक पक्ष तक रुका, तो बहल श्याम मतलब बहल वर्तम और श्याव वर्तम, एक पक्ष रुका था ना, तो पक्षम कोप, पक्षम कोप हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी पूरी trick जो है मैंने डिकोड कर दी है इस तरीके से जो है आपकी ये हो गया। अब यहाँ पे स्टाइल दे रखा है, ये ये जो है आपका ये अंजनामिका है और जो ऊपर वाला है आपका वो लगड़ है, this is लगड़ and this is Anjanamika. तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी फ़ोटोज़ भी शो कर दी हैं, ठीक है। और ये जो है हमने पीछे जो शो करी थी, ठीक है। तो अब हम ये ये जो हमारी होती है टॉसिस, इसमें आईलिड जो होती है नीचे को गिर जाती है, this is ptosis, okay. ये नॉर्मल आई है और ये टॉसिस आई है। तो ये सारी मॉडर्न की जो है आप चीज़ें, ये आप बाद में पढ़ेंगे डिटेल में। यहाँ मेरा काम था सिर्फ और सिर्फ आपको 21 नाम याद कराना, तो इस तरीके से आप सभी लोग 21 नाम याद कर लीजिएगा। Thank you for watching, please like and subscribe our channel.